Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Vinyas Innovative Technologies Limited का मतलब विन्यास IT का गाइस आज इस वीडियो में जो है लिस्टिंग के बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि आज ये स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टिंग होने जा रहा है। तो हम लोग जानेंगे लिस्टिंग स्ट्रैटेजी क्या अपनाना चाहिए, लिस्टिंग गेन मतलब कितने परसेंट की प्रॉफिट मिलेगी। तो आज इस वीडियो में हम लोग इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ये जो आईपीओ 27 अगस्त को ओपन हुआ था, सितंबर को ओपन हुआ था और 3 अक्टूबर क्लोज हुआ और टी प्लस थ्री टाइमलाइन में जो है सो लिस्टेड होने जा रही है स्टॉक एक्सचेंज में। तो हम लोग चलते हैं इसके कंपनी के बारे में बात करें, 54.66 करोड़ का बुक बिल्ड इशू आईपीओ है, जिसका यहाँ पे लिस्टिंग होने जा रहा है एनएसई के एसएमई प्लेटफॉर्म, मतलब कि एनएसई पे लिस्टेड होने जा रहा है एसएमई कैटेगरी में। One sixty five rupees per share के प्राइस बैंड रखा गया, 800 शेयर्स की लॉट साइज है और ये एक एसएमई कैटेगरी का आईपीओ है। प्रमोटर होल्डिंग आफ्टर अलॉटमेंट 29.37% की देखने को मिल जाएगा। एंकर इन्वेस्टर से 15.56 करोड़ का फंड रेज कर चुका है, जो कि हम लोग यहाँ पे एंकर इन्वेस्टर्स लिस्ट में हम लोग देखेंगे तो इस कंपनी में जो एंकर इन्वेस्टर की लिस्ट है यहाँ देख सकते हैं, Bengal finance and investment private limited, Chhattisgarh investment limited, India ahead में venture fund, LRSD securities private fund, quantum state investment fund, Rajasthan global securities private limited, Synth capital fund और सिंगुलैरिटी इक्विटी फंड वन, ये सभी जो है इसके एंकर इन्वेस्टर। और यहाँ पे देख सकते हैं कौन कौन से कितने परसेंट की जो सो इसमें जो सो इन्वेस्ट किए हैं, पोर्शन कितना परसेंट का है तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे वीडियो पॉज करके। वहीं अगर हम बात करेंगे इस कंपनी का सब्सक्रिप्शन जो हुआ था ना, बहुत ही स्ट्रॉन्ग सब्सक्रिप्शन था। यहाँ देख सकते हैं क्यूआईबी से 42.74 टाइम्स का, एचएनआई से 95.16 टाइम्स का, रिटेल से 21.27 टाइम्स का, टोटल 43.24 टाइम के सब्सक्रिप्शन देखने को मिला था। बहुत ही स्ट्रॉन्ग डिमांड था। इसका GMP 63 रुपीज़ का और 38% की लिस्टिंग मिलने के चांस है इसके जीएमपी के अकॉर्डिंग। तो यहाँ कंपनी अगर देखिएगा तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग जीएमपी देखने को मिला, लिस्टिंग भी बहुत स्ट्रॉन्ग मिला। तो क्या करना चाहिए इसमें, देखिए 2001 में इनकॉर्पोरेट किया गया था ग्लोबल ओईएम और ओडीएम को, मतलब कि यहाँ पे जैसे मैनु इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग और डिज़ाइन इंजीनियरिंग ये सभी प्रोवाइड करती है इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में। कंपनी बिल्ड टू पी मतलब बी टू पी और B to S services clients को ऑफर करता है। बी टू पी सर्विसेज में इन्वॉल्व है क्लाइंट। यहाँ पे अगर देखिए तो क्लाइंट जो है सो डिज़ाइन जो है सो प्रोडक्ट का प्रोवाइड करती है और जिसके बाद यहाँ पे कंपनी जो है सो अगाइल और flexible manufacturing services company provide करता है। कंपनी क्लाइंट जो होता है वो डिज़ाइन प्रोडक्ट की डिज़ाइन प्रोवाइड करती है। और बी टू एस सर्विसेज में कंपनी जो है खुद का डिज़ाइन कैपेबिलिटीज़ को यूटिलाइज करके रेलिवेंट प्रोडक्ट का जो है सो डिज़ाइन करता है। और ये जो डिज़ाइन होता है ना, प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग और क्लाइंट की जो स्पेसिफिकेशन होता है ना उसके प्रोवाइडेड के थ्रू जो है सो मतलब कि कंपनी जो है सो डिज़ाइन करती है। सर यहाँ पे कंपनी दो तरह से बिजनेस कर रही है। देखिएगा तो प्री सी बी असेंबली है और बिल्ड बॉक्स बिल्ड है, जो किस यूज किया जाता है सेफ्टी क्रिटिकल सिस्टम्स जैसे cockpit, in flight systems, landing systems और मेडिकल डायग्नोस्टिक इक्विपमेंट। यहाँ पे कंपनी जो है ग्लोबल ओईएम और ओडीएम के साथ पार्टनरशिप भी है के लिए पार्टनर प्रेफर्ड पार्टनर है, जो कि end to end solutions offer करती है, जिसका रेंज है डिज़ाइन से लेकर मैन्युफैक्चरिंग तक, सप्लाई चेन मैनेजमेंट है, पीसीबी असेंबली है, एडवांस्ड टेस्ट सॉल्यूशन है, product integration, after market support भी कंपनी प्रोवाइड करता है।
फिनेंशियल देखिएगा तो 21 में 207.8 करोड़ का रेवेन्यू है, 1.3 करोड़ का प्रॉफिट है। 22 में 216 करोड़ का रेवेन्यू है, 1 करोड़ का प्रॉफिट है। 23 में 238.8 करोड़ का रेवेन्यू है, प्रॉफिट 7.3 करोड़ का। कंपनी का यहाँ पे 22 में थोड़ा सा प्रॉफिट में बॉटम लाइन जिसको बोलते हैं थोड़ा सा इंपैक्ट पड़ा था, जिसके कारण इसके प्रॉफिट में गिरावट आई थी, लेकिन 23 में वापस बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ हुआ है। ऑब्जेक्टिव क्या है तो working capital requirement, general corporate purpose और इशू एक्सपेंसेस के लिए आईपीओ लाया गया है। यहाँ पे कंपनी ग्लोबल प्लेयर बन चुका है, जो कि डिज़ाइन, इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग जो है सो कंपनी प्रोवाइड कर रहा है, जो कि one of the global player company बन चुका। 21 22 में अच्छी परफॉर्मेंस हुआ है, दिया है, लेकिन 23 में सडन बूस्ट हुआ है, जिसके कारण एक थोड़ा सा कंसर्न रेज कर सकता है, लेकिन फुल्ली प्राइस रखी गई है। बट अगर हम यहाँ पे इसके रिस्क की बात करें तो कंपनी या प्रमोटर्स जो है सो पेमेंट को लेकर क्रेडिट फैसिलिटीज जो अवेल किया गया था पास्ट में इनके तरफ से, तो उसमें डिले वगैरह हुआ था पेमेंट को लेकर, जो कि थोड़ा सा एक रिस्क हो सकता है। प्लस रेवेन्यू जो ऑपरेशन से जनरेट हो रहा है ये सिग्निफिकेंटली डिफेंस और एरोस्पेस कॉन्ट्रैक्ट्स पर जो है सो डिपेंड है, और इसके डिफेंस पॉलिसी में कोई भी चेंजेस आता है या फिर जो फंडिंग होता है डिफेंस, इंडियन डिफेंस बजट में जो फंडिंग वगैरह होता है ना, अगर ये रिप्रायोरिटाइजेशन या डिक्लाइन होता है या फिर बजट जो प्रोसेस किया जा रहा है उसमें डिले होता है, तो उसके बाद कंपनी को ग्रो करने में बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ सकता है। मेंटेन भी बहुत ही अफेक्ट कर सकती है सेल्स, अर्निंग और कैश फ्लो को। यहाँ पे कंपनी बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है सिंगल कस्टमर पर अपने रेवेन्यू के लिए 21, 22, 23 में, और इसके कारण अगर ये लॉस होता है ना तो बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ सकता है इसके रेवेन्यू और प्रॉफिट पे। तो ओवरऑल अगर आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए अप्लाई किए थे गाइस तो आप इसको होल्ड कर सकते हैं अगर आप यहाँ से रिस्क लेना चाहते हैं तो। लेकिन मेरे अकॉर्डिंग गाइस आप यहाँ से प्रॉफिट बुक कीजिए तो ही बेहतर होगा। अगर आपको अलॉटमेंट मिल चुका है तो आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। अगर आप इसमें एंट्री लेना चाहते हैं तो मैं कहूँगा अभी आप इसमें एंट्री मत लीजिए, थोड़ा सा वेट कीजिए, करेक्शन होने दीजिए, उसके बाद आप इसमें एंट्री लीजिएगा। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.